गाजियाबाद के केला भटा इलाके में ईद के मौके पर दो मुस्लिम पक्ष आपस में भिड़ गया है दोनों के बीच चाकुबाजी हुई केला भटा वह इलाका है जो काफी समवेधन शील माना जाता है चाकुबाजी में तीन लोग घायल हो गये हैं जिनने यशोदा अस्पताल में भरती कराया गया है एतिहाद के तोर पर इलाके में भारी पुलिस बस तैनात कर दी गया और दस लोगों को हिरासत में ले लिया गया है बताया जा रहा है कि मामली बात पर विवाद हुआ था एक तरफ जहां ईद को लेकर लगातार तैयारिया चल रही थी सब लोग एक दूसरे के गले मिल रहे थे वहीं ऐसी घटना से लोगों में देशित गरदी पैदा हो गया हाला कि पुलिस परशाशन इसे आपसी रंजिश के मामले से जोड़ कर भी देख रही है लेकिन ईद के दिन इस तरह से आपसी रंजिश निकलने के बार जो लोग घायल हुए हैं उनका तिवहार बिगड़ गया है और जैसा कि हम बता रहे हैं कि इलाका समवेदन शील है इस लिहास से जीला परशाशन के टीम भी मौके पर पहुँच गई खुद कारेकारी डीम भी अस्पताल में घायलों से मिलने के लिए पहुचे अच्छा पुलीस वाले हैं बैठे जिनको छूरी लगिया वो कौन है अपकी मेरा पोता क्या नाम होता अधनाल पर नवास पढ़के निकले एक लड़का आया चुरी मारता वा चला गया वह पप्लिक ने गई पगड़ो पगड़ो किसे ने नहीं पगड़ा उसको जुनिवर्सल निउज के लिए गाधियाबाद से शीवं गोतम की रिपोर्ट है एक लिएफिज़िए कवाज मारता कर बाता बाता कि लिएएपीयाबाद से शीवं पगड़ो कर बाते हैं